अरे कालू भैया, गोरी भाभी, आप लोग यहाँ कैसे? अरे जंगल में बाढ़ आ गई थी, उसमें हमारा घोंसला बह गया, टूनी हमारी मदद करो ना। tuni chidiya तो अपने दो बच्चों के साथ अपने घोंसले में बड़े आराम से बैठी होती है। उसके दो बच्चे बहुत ही ज़्यादा प्यारे और बहुत ही ज़्यादा मासूम थे, क्योंकि उसने कुछ समय पहले ही इन अंडों से बच्चे निकले थे। दूसरी तरफ गोरी कोई उसे टूनी से बहुत ज़्यादा जलन थी, क्योंकि वो उसके पड़ोस में ही रहती थी और उसे लगता था कि उसके हिस्से का सारा भोजन तो tuni chidiya खा जाती है और अपने बच्चों को भी खिला देती है। वो अपने पति से कहती है, कालू जी कैसे भी करके इस tuni chidiya को यहाँ से भगाओ, ये हमारे हिस्से का भी भोजन खा जाती है और आप तो बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हो, हम लोगों को भोजन भी नहीं मिल पाता है। अच्छा गोरी परेशान मत हो, मेरे दिमाग में एक योजना है। मैं ना पहले tuni chidiya से दोस्ती करूंगा और उसके बाद मैं चील को उसके बच्चों को खाने के लिए बोल दूंगा, जिससे उसे बहुत अच्छा सबक मिल जाएगा और वो वहाँ से भाग जाएगी। हाँ आप आज ही ऐसा काम कीजिए। उसके बाद कालू कौवा सबसे पहले तो tuni chidiya के पास जाता है। टूनी से कहता है, बहुत ज़्यादा थक जाती होगी, आप अकेली हो यहाँ पर, मैं आपका पड़ोसी हूँ, मैं आपकी मदद करूँगा, आप दाना लेने जाती हो तब मैं आपके बच्चों का ध्यान रखूंगा। कालू भैया आप तो बहुत अच्छे पड़ोसी हो, मैं दाना लेने जा ही रही हूँ, ठीक है, आप मेरे बच्चों का ध्यान रख लेना। टूनी तो ऐसा उससे कहती है। जब तक टूनी दाना लेने जा रही है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को एक लाइक कर दो और कमेंट में अपना नाम लिखना मत भूलना, क्योंकि शाउट आउट में आपका नाम जरूर आएगा। उसके बाद टूनी दाना लेने जाती है। कालू कौवा कहता है, यही अच्छा मौका है, अब मैं जाके चील के पास जाता हूँ और उसे बताता हूँ इस चिड़िया को खा ले, वो कौवों को तो खाती नहीं है, बढ़िया मजे से मैं तो इसके बच्चों को खिला दूंगा और ये चिड़िया यहाँ से तभी जाएगी, तभी हमारा भोजन बच पाएगा। उसके बाद कालू कौवा उड़कर सबसे पहले चील के पास जाता है। वो वहां पर देखता है चील तो एक कौवे को मारकर खा रही होती है। वो दबे पांव वहां से भागता है, कहीं वो उसे भी ना दबोच ले। वो घर पर आकर सारी बात गोरी को बताता है, गोरी वो चील तो कौवों को खा रहा है, कहीं हम लोग को भी खा लेता, मैं तो वहां से डर के भाग आया। इस चिड़िया की किस्मत बहुत अच्छी है, ये तो बच गई। कालू जी मैंने आपको एक काम दिया था, आप वो काम भी नहीं कर पाए, आप कैसे हो, हैं, आप उस चिड़िया को कैसे सबक सिखाएंगे? वो तो ऐसे बातें कर रहे थे। जंगल में दूसरी तरफ बारिश चालू हो जाती है, जहाँ पर tuni chidiya का घोंसला होता है वहाँ पर भी भयंकर बारिश होने लगती है और चिड़िया बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है। कहती है, हे मेरे भगवान, इतनी जोरों से बारिश, अब मैं अपने बच्चों को लेकर कहाँ जाऊँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मेरा घोंसला तो सारा खुला हुआ है, कहीं बंद भी नहीं है, मैं क्या करूँ यार। अच्छा एक काम करती हूँ, मैं कालू कौवे के पास जाती हूँ, वो भैया मेरी मदद जरूर करेंगे। उसके बाद वो कालू कौवे के घर की तरफ जाती है। वो दरवाजा खटखटाती, कालू भैया, कालू भैया गेट तो खोलो, हैं, मैं हूँ tuni chidiya, मैं हूँ tuni chidiya. कालू घर से बाहर आता है। वो तो ऐसे ही मौके की तलाश में था। वो देखता है कि चिड़िया बारिश में भीग रही है। वो कहता है, क्या हुआ चिड़िया, तुम क्यों परेशान कर रही हो मुझे? कालू भैया हम लोग बारिश में भीग रहे हैं, हमारा घोंसला भी बारिश में भीग रहा है, हमारे बच्चे को अंदर कर लो ना, हमको भी अंदर कर लो, मेरे घर में जगह नहीं है तुम्हारे लिए। कालू कौवा तो उसे ऐसा कहकर निकाल देता है। बेचारी tuni chidiya उस पर बहुत भरोसा कर कर आई थी, अब वो रोते हुए बारिश में भीगते हुए जा रही थी। तभी उसके कान में एक आवाज पड़ती है, चिड़िया तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। उसे एक बोलने वाला पेड़ दिखाई देता है। टूनी तो उस पेड़ के पास पहुंचती है। वो कहता है, चिड़िया तुम बारिश में क्यों भीग रही हो, आओ मैं तुम्हें अपने अंदर जगह देता हूँ, मेरे कोटर में बहुत ज़्यादा जगह है, तुम अपने बच्चों को लेकर इसके अंदर आराम से रह सकती हो। चिड़िया तो इसी मौके की तलाश में थी। वो कहती है क्या सच में आपके कोटर में इतनी जगह है कि हम तीनों लोग रह सकते हैं? आप तीनों क्या, आपके और भी फैमिली मेम्बर आ जाए ना, वो भी यहाँ पर रह लेंगे। तो उसके बाद वो पेड़ चिड़िया की बहुत ज़्यादा मदद करता है, एक घोंसला बनाकर आराम से रहने लगती है। दूसरी तरफ जंगल में बहुत जोरों की बारिशें चल रही थी, बारिशें तो बंद नहीं हो रही थी और उसी बारिशों की वजह से जंगल में बाढ़ भी आ जाती है। कालू कौवे का घोंसला तो जमीन पे बना हुआ था, वो बाढ़ के पानी में बह जाता है। अब गोरी और कालू तो बेचारे बाढ़ में फंस जाते हैं, उन्हें कुछ समझ में नहीं आता वो लोग कहाँ पर जाएं। चलते हुए उसी पेड़ के पास आते हैं और रोने लगते हैं। तभी उन्हें टूनी दिखाई देती। अरे कालू भैया, गोरी भाभी, आप लोग यहाँ कैसे? अरे जंगल में बाढ़ आ गई थी, उसमें हमारा घोंसला बह गया, टूनी हमारी मदद करो ना। कालू कौवा तो उससे ऐसा कहता है। तो टूनी कहती है आप बिल्कुल परेशान मत हो, इस पेड़ की कोटर में बहुत अच्छा घोंसला है, इसमें बहुत सारी जगह है, आप इसी में आके हम लोग आपस में मिलके प्यार से रहेंगे। टूनी अपने बच्चों के साथ में गोरी और कालू को रखने लगती है। कालू उसे बहुत ज़्यादा धन्यवाद देता है। टूनी बहन हमें माफ़ कर दो, हमने आपको हमेशा मारने की कोशिश की, लेकिन आपने आज हमारे इतने बुरे वक्त में मदद की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों हमें हमेशा दूसरों की मदद करते रहना चाहिए।